हेलो एवरीवान वेल्कम आ यूटूब चैनल आज हम बनाएंगे मसाला फिश करी यह खाने में जितनी मज़ेदार होती है बनाने में उतनी ही आसान है हम इसे बिना दही के बनाएंगे और अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इस फिश करी को बनाएंगे तो हर बार आप इ इसकी स्किन को निकलवा दिया था आप जैसा पसंद करते हैं वैसा ले सकते हैं मैंने इसमें 1 टेबल इस्पून आटा और 1 टेबल इस्पून ऑईल लगा कर 10 मिनिट के लिए से ऐसी छोड़ दिया था उसके बाद मैंने इस अच्छे से वाश कर दिया है ऐसा करने से इसकी इसकी स्मेल जो है वो काफी हद तक कम हो जाती है अब हम इसे मैरिनेट करेंगे तो मैरिनेट करने के लिए मैं इसमें एक एक चम्मच लसन अधरक का पेस्ट डाल दूँगी एक चम्मच नमक आदा चम्मच लाल मिर्च पाउडर आदा चम्मच हल्दी पाउडर आदा चम्म करने से मसाला मचली के पेसेज में अंदर टक चला जाएगा और मचली पीकी नहीं लगागी तो मेरिनेट करने से मचली और भी टेस्टी हो जाती है तो इसे आप ज़रूर करिएगा और आप आप देखिए मैंने इसको अच्छे से मैरिनेट कर लिया है और इसे हम 20-25 मिनट के लिए रख देंगे अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे hand to hand भी बना सकते हैं और अब हमारा मैरिनेशन कम्प्रीट हो गया है तो चलिए हम मचली को fry कर लेते हैं एक कडाई में मैंने सरसो का तेल लिया है और one by one हम इसमें मचली के pieces को add कर देंगे और दो मिनट तक बिल्कुल भी हम इसे touch नहीं करेंगे दो मिनट के बाद हम इसकी side को change कर देंगे और इस side से भी हम इसे अच्छे से fry कर लेंगे तो ये देखिए मैंने इसके pieces को add कर दिया है इसमें और अब हमारे दो मिनट हो चुका है तो ये fish जो है वो एक side से fry हो गई है तो हम इसके pieces को पलट देते हैं और एक बात का आप ध्यान रखिएगा कि जब आप मचली को fry करें तब oil बढ़ियां से गरम होना चाहिए और high flame पर हम इसे fry करेंगे अब देखिए इस side से भी 2 मिनट हो गया है fry करते हुए तो अब आप देख सकते हैं कि हमारी fish जो है वो अच्छे से fry हो गई है तो चलिए हम इसे बाहर निकाल लेते हैं आप इसे without gravy भी खा सकते हैं क्योंकि हमने marination के time पे जो masala यूज किया था उसकी वज़े से ये बहुत ही tasty बनी है और अगर आपके घर कोई महमान आ जाते हैं तो आप इस तरह से fish को fry करके sauce के साथ serve करें ये बहुत ही मज़े की लगती है और अब हम बाकियों को भी इसी तरह से fry कर लेंगे तो बचे हुए pieces को भी मैं इसी में add कर दे रही हूँ अब इसी कड़ाई में और इसी oil में हम gravy बनाएंगे तो एक big size की प्यास को मैंने chop कर लिया था उसे हम इसमें डाल देंगे और प्यास को golden होने तक हम fry करेंगे और जब हमारी प्यास golden हो जाए तब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और एक grinder में डाल कर हम इसका एक paste तयार कर लेंगे तो अब ये fry हो गई है मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ और इसका एक paste त्यार कर लूँगी और अब इसी oil में मैं आदा चम्मच डाल दूँगी मेथी दाना और हलका सा हम इसे crackle होने देते हैं और अब हम इसमें डाल देंगे एक medium size की प्यास का paste प्यास को हम high flame पर 2-3 minute के लिए भूल लेंगे इसे हम लगातार ऐसे ही चलाते रहेंगे और अब आप देख सकते हैं कि प्यास का color जो है वो हलका सा change हो गया है तो हमारी प्यास जो है वो fry हो गई है तो हम इसमें डाल देंगे एक एक चम्मच भर कर लसन अदरक का paste और इसे भी एक minute के लिए हम भूल लेंगे और अब हम इसमें कुछ मसालेः murm upon art कर देते हैं तो मैं इसमें डाल दूँगे 1डा प्युर्ट लाल मृच पाओडर 1डा प्यूर्ट बरकर हम इसमें धन्या पॉडर डालेंगे 1डा प्युर्ट नमक अपने टेस्ट के कौडिंग कम या जादा ले सकते हैं अच्छे से हम इसे mix करेंगे और mix करने के बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट तो ये एक big size का टमाटर था जिसका मैंने पेस्ट बना दिया है और अब हम इसको इसमें डाल देंगे और अब हम इन सबको भी अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसका पानी जो है उसे भी हम इसमें डाल देंगे मिक्स करेंगे इसको और दो मिनट के लिए हम इसे भी पका लेंगे तो एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फ्लेम को हम low to medium करेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे अच्छे से पका लेंगे और अब आप देख सकते हैं कि मसाला जो है वो अच्छे से भून गया है तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी आट करेंगे तो यहाँ पर मैं 1.5 कप के करीब पानी इसमें डाल रही हूँ आप ग्रेवी अपने हिसाब से एड़स्ट कर सकते हैं जैसे आपको पसंद हो और अब हम इसमें एक एक करके मचली के पीसेस को एड़ कर देंगे और इसे 3-4 मिनट के लिए हम पका लेंगे मचली को हमें जादा नहीं पकाना होता है क्योंकि यह पहले से ही बहुत सॉफ्ट होती है और जादा पकाएंगे तो इसके पीसेस जो है वो तूट जाएंगे और अब आप देखिए 2 मिनट हो गया है तो अब हम गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और अब चलिए हम इसे एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं तो यह लिए हमारे मसाला फिशकरी बनकर तयार है और यह खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है और आप इसे एक बाद ट्राइज जरूर करके देखिएगा इसे बनाना बहुत ही आसाने बहुत ही सिंपल रेसीपी है यह बस आपको मेरे बताई हुए steps को फॉलो करना है मैंने इसे बिना दही के बनाई है लिकिन इसकी ग्रेवी जो है वह बहुत ही टेस्टी बनी है तो आप इसे एक बाद ट्राइज ज़रूर करिएगा